आईए सुनते हैं गणेश चतुर्थी की पौराने कथाएं। वीडियो अच्छा लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर अपना आशिर्वाद दीजिए। संकष्टी गणेश चतुर्थी व्रत करने से घर परिवार में आ रही विपदा दूर होती है। कई दिनों से रुके मांगलिक कार्य संपन्न होते हैं तथा भगवान श्री गणेश असीम सुखों की प्राप्ती कराते हैं। माह की किसी भी चतुर्थी के दिन भगवान श्री गनेश की पूजा के दौरान संकष्टी गनेश चतुर्थी व्रत की कथा पढ़ना अथ्वा सुनना जरूरी होता है। इससे संबंधित चार कथाएं प्रचलित हैं। पहली कथा पौराणिक एवं प्रचलित श्री गणेश कथा के अनुसार एक बार देवता कई विपदाओं में घिरे थे कब वह मदद मांगने भगवान शिव के पास आए उस समय शिव के साथ कार्तिके तथा गणेश जी भी बैठे थे बाद सुनकर शिव जी ने कार्तिके व गणेश जी से पूछा कि तुम मेंसे कौन देवताओं के कश्टों का निवारन कर सकता है तब कार्तिके व गणेश जी दोनों ने ही स्वयम को इस कार्य के लिए सक्षम बताया इस पर भगवान शिव ने दोनों की परीक्षा लेते हुए कहा कि तुम दोनों में से जो सबसे पहले पृत्वी की परिक्रमा करके आएगा वही देवताओं की मदद करने जाएगा भगवान शिव के मुख से यह वचन सुनते ही कार्ति के अपने वाहन मोर पर बैठ कर पृत्वी की परिक्रमा के लिए निकल गए परन्तु गणेश जी सोच में पढ़ गए कि वह चुहे के ऊपर चड़कर सारी पृत्वी की परिक्रमा करेंगे तो इस कार्य में उन्हें बहुत समय लग जाएगा तभी उन्हें एक उपाय सूझा गणेश अपने स्थान से उठेन और अपने मातापिता की साथ बार परिक्रमा करके वापस बैठ गए परिक्रमा करके लोटने पर कार्ति के स्वयं को विजेता बताने लगे तब शिव जी ने श्री गणेश से पृत्वी की परिक्रमा ना करने का कारण पूछा तब गणेश ने कहा मातापिता के चरणों में ही समस्त लोख हैं यह सुनकर भगवान शिव ने गणेश जी को देवताओं के संकट दूर करने की आग्या दी इस प्रकार भगवान शिव ने गणेश जी को आशिरवात दिया कि चतुर्थी के दिन जो तुम्हारा पूजन करेगा और रातरी में चंद्रमा को अर्ग्य देगा उसके तीनो ताप यानि दैविक ताप तथा भवतिक ताप दूर होंगे इस व्रत को करने से व्रद्धारी के सभी तरह के दुख दूर होंगे और उसे जीवन के भौतिक सुखों की प्राप्ती होगी चारों तरफ से मनुष्य की सुख्स्मृध्धी बढ़ेगी पुत्रपौतरादी धनैश्वर्य की कमी नहीं रहेगी गणेश चतूर्थी व्रत की दूसरी कथा एक समय की बात है राजा हरिश्चंद्र के राज में एक कुमहार था वह मिट्टी के बरतन बनाता लेकिन वे कच्चे रह जाते थे एक पुजारी की सला पर उसने इस समस्या को दूर करने के लिए एक छोटे बालक को मिट्टी के बरतनों के साथ आवा में डाल दिया उस दिन संकष्टी चतूर्थी का दिन था उस बच्चे की मा अपने बेटे के लिए परेशान थी उसने गणेश ची से बेटे की कुशलता की प्रार्थना की दूसरे दिन जब कुमहार ने सुबह उठकर देखा तो आवा में उसके बरतन तो पक गए थे लेकिन बच्चे का बाल बाका भी नहीं हुआ था वह डर गया और राजा के दरबार में जाकर सारी घटना बताई इसके बाद राजा ने उस बच्चे और उसकी मा को बुलवाया तो मा ने सभी तरह के विग्ण को दूर करने वाली संकष्टी चतुर्थी का वर्नन किया इस घटना के बाद से महिलाएं संतान और परिवार के सौभाग्य के लिए संकट चौत का वरत करने लगी तीसरी कथा एक समय की बात है कि विष्णो भगवान का विवाह लक्ष्मी जी के साथ निश्चित हो गया विवाह की तैयारी होने लगी सभी देवताओं को निमंतरन भेजे गए परंतु गणेश जी को निमंतरन नहीं दिया कारण जो भी रहा हो अब भगवान विष्णो की बारात जाने का समय आ गया सभी देवता अपनी पत्नियों के साथ विवाह समारों में आए उन सबने देखा कि गणेश जी कहीं दिखाई नहीं दे रही है तब वे आपस में चर्चा करने लगे कि क्या गणेश जी को नहीं नियोता है या स्वयं गणेश जी ही नहीं आए है सभी को इस बात पर आश्चर्य होने लगा तब ही सबने विचार किया कि विष्णो भगवान से ही इसका कारण पूछा जाए विश्णो भगवान से पूछने पर उन्होंने कहा कि हमने गणेश जी के पिता भोलेनात महादेव को न्योता भीजा है यदि गणेश जी अपने पिता के साथ आना चाहते तो आ जाते अलग से न्योता देने की कोई आवशक्ता भी नहीं थी दूसरी बात यहाँ है कि उनको सवा मन मूंग, सवा मन चावल, सवा मन घी और सवा मन लड़ू का भोजन दिन भर में चाहिए यदि गणेश जी नहीं आएंगे तो कोई बात नहीं दूसरे के घर जाकर इतना सारा खाना पीना अच्छा भी नहीं लगता इतनी वारता कर ही रहे थे कि किसी एक ने सुझाव दिया यदि गणेश जी आभी जाएं तो उनको द्वारपाल बनाकर बैठा देंगे कि आप घर की याद रखना आप तो चुहे पर बैठकर धीरे-धीरे चलोगे तो बारात से बहुत पीछे रह जाओगे यह सुझाव भी सबको पसंद आ गया तो विश्नो भगवान ने भी अपनी सहमती दे दी होना क्या था कि इतने में गणेश जी वहाँ आ पहुँचे और उन्हें समझा बुझा कर घर की रखवाली करने बैठा दिया बारात चल दी तब नारत जी ने देखा कि गणेश जी तो दर्वाजे पर ही बैठे हुए हैं तो वे गणेश जी के पास गए और रुखने का कारण पूछा गणेश जी कहने लगे कि विश्नो भगवान ने मेरा बहुत अपमान किया है नारत जी ने कहा कि आप अपनी मूशक सेना को आगे भेज दे तो वह रास्ता खोद देगी जिससे उनके वाहन धर्ती में धंस जाएंगे तब आपको सम्मान पूर्वक बुलाना पड़ेगा अब तो गणेश जी ने अपनी मूशक सेना जल्दी से आगे भेज दी और सेना ने जमीन पोली कर दी जब बारात वहां से निकली तो रथों के पहिये धर्ती में धंस गए लाख कोशिश करें परंदू पहिये नहीं निकले सभी ने अपने अपने उपाय किये परंदू पहिये तो नहीं निकले बलकि जगजगा से तूट गए किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए तब तो नारत जी ने कहा आप लोगों ने गणेश जी का अपमान करके अच्छा नहीं किया यदि उन्हें मना कर लाया जाए तो आपका कार्य सिद्ध हो सकता है और यह संकर टल सकता है शंकर भगवान ने अपने दूत नंदी को भेजा और वे गणेश जी को लेकर आए गणेश जी का आदर सम्मान के साथ पूजन किया तब कहीं रत के पहिये निकले अब रत के पहिये निकल को गए परन्तु वे तूट फूट गए तो उन्हें सुधारे कौन? पास के खेट में खाती काम कर रहा था उसे बुलाया गया खाती अपना कार्य करने के पहले श्री गणेशाय नम कहकर गणेश जी की वंदना मन ही मन करने लगा देखते ही देखते खाती ने सभी पहियों को ठीक कर दिया तब खाती कहने लगा कि है देवताओं आपने सर्व प्रथम गणेश जी को नहीं मनाया होगा और नहीं उनकी पूजन की होगी इसलिए तो आपके साथ यह संकट आया है हम तो मूरक अज्ञानी हैं फिर भी पहले गणेश जी को पूजते हैं उनका ध्यान करते हैं आप लोग तो देवताओं हैं फिर भी आप गणेश जी को कैसे भूल गए अब आप लोग भगवान श्री गणेश जी की जय बोल कर जाएं तो आपके सब काम बन जाएंगे और कोई संकट भी नहीं आएगा ऐसा कहते हुए बारात वहां से चल्दी और विश्णो भगवान का लक्ष्मी जी के साथ विवा संपन्न कराके सभी सकुषल घर लोटाएं हे गणेश जी महाराज आपने विश्णो को जैसो कारज सारियो ऐसो कारज सबको सिद्ध कर जो बोलो गजानन भगवान की जै चौथी कथा श्री गणेश चतुर्थी व्रत की पौराने कथा के अनुसार एक बार भगवान शिव तथा माता पार्वती नर्मदा नदी के किनारे बैठे थे वहां माता पार्वती ने भगवान शिव से समय व्यतीत करने के लिए चौपड खेलने को कहा शिव चौपड खेलने के लिए तैयार हो गए परन्तु इस खेल में हारजीत का फैसला कौन करेगा यह प्रश्न उनके समक्ष उठा तो भगवान शिव ने कुछ तिनके एकत्रित कर उसका एक पुतला बना कर उसकी प्राणर अतिष्ठा कर दी और पुतले से कहा बेटा हम चौपड खेलना चाहते हैं परन्तु हमारी हारजीत का फैसला करने वाला कोई नहीं है इसलिए तुम बताना कि हम दोनों में से कौन हारा और कौन जीता उसके बाद भगवान शिव और माता पारवती का चौपड खेल शुरू हो गया यह खेल तीन बार खेला गया और सैयोग से तीनों बार माता पारवती ही जीत गई खेल समाप्थ होने के बाद बालक से हारजीत का फैसला करने के लिए कहा गया तो उस बालक ने महादेव को विजई बताया यह सुनकर माता पारवती क्रोधित हो गई और क्रोध में उन्होंने बालक को लंगड़ा होने कीचड में पड़े रहने का श्राप दे दिया बालक ने माता पारवती से माफी मांगी और कहा कि यहां मुझसे अज्ञानतावश ऐसा हुआ है मैंने किसी द्वेश भाव में ऐसा नहीं किया बालक द्वारा क्षमा मांगने पर माता ने कहा यहां गणेश पूजन के लिए नाकन्याएं आएंगी उनके कहे अनुसार तुम गणेश व्रत करो ऐसा करने से तुम मुझे प्राप करोगे यह कहकर माता पारवती शिव के साथ कैलाश परवत पर चली गई एक वर्ष के बाद उस स्थान पर नाकन्याएं आई तब नाकन्याओं से श्री गणेश के व्रत की विधी मालूम करने पर उस बालत ने 21 दिन लगातार गणेश जी का व्रत किया उसकी शद्धा से गणेश जी प्रसन्न हुए उन्होंने बालक को मनोवांचित फल मांगने के लिए कहा उस पर उस बालत ने कहा है विनायत मुझमें इतनी शक्ती दीजिए कि मैं अपने पैरों से चलकर अपने माता पिता के साथ कैलाश परवत पर पहुँच सकू और वे यह देख प्रसन्न हो तब बालक को वर्दान देकर श्री गणेश अंतर ध्यान हो गए इसके बाद वह बालक कैलाश परवत पर पहुँच गया और कैलाश परवत पर पहुँचने की अपनी कथा उसने भगवान शिव को सुनाई चौपड वाले दिन से माता पारवती शिवजी से विमुख हो गई थी अत देवी के रुष्ट होने पर भगवान शिव ने भी बालक के बताए अनुसार 21 दिनों तक श्री गणेश का वरत किया इस वरत के प्रभाव से माता पारवती के मन से भगवान शिव के लिए जो नाराजगी थी वह समाप्थ हो गई तब यह वरत विधी भगवान शंकर ने माता पारवती को बताई यह सुनकर माता पारवती के मन में भी अपने पुत्र कार्तिके से मिलने की इच्छा जागरित हुई तब माता पारवती ने भी 21 दिन तक श्री गणेश का वरत किया तथा दूर्वा, फूल और लड़ूओं से गणेश जी का पूजनर्चन किया वरत के 21 दिन कार्तिके स्वयम माता पारवती जी से आमिले उस दिन से श्री गणेश चतुर्थी का यह वरत समस्त मनोकामनाओं की पूर्ती करने वाला वरत माना जाता है इस वरत को करने से मनुष्य के सारे कष्ट दूर होकर मनुष्य को समस्त सुक्सुविधाय प्राप्थ होती है